नमस्कार, Headlines Bihar देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव आज फाइनली जेल से बाहर आ गए। हालांकि वो Delhi AIIMS में अपना इलाज करवा रहे थे, लेकिन काफ़ी समय से उनकी तबीयत जो खराब थी तो वो सजा याफ्ता थे और वो एम्स में भर्ती थे और अंततः आज वह एम्स से बाहर आए हैं और सीधे Misa Bharti, जो कि उनकी बेटी हैं, राज्यसभा सांसद हैं, उनके आवास पर पहुंचे हैं लालू प्रसाद यादव। तो लगातार लोगों की निगाहें बनी हुई थी लालू प्रसाद यादव की जमानत को लेकर जो तमाम खबरें आ रही थी, तो ये लोग जानना चाह रहे थे कि आखिर लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर कब आएंगे, यानी जो वह अस्पताल में सजा याफ्ता बन के इलाज करवा रहे हैं तो वो अब वहां से कब निकलेंगे। तो इस वक्त की जो लेटेस्ट अपडेट है वह यही है कि अब Misa Bharti के घर पर लालू प्रसाद यादव पहुंच गए हैं और इस वक्त की यह सबसे बड़ी खबर है। और हम आपको वो तस्वीर भी दिखा रहे हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं किस तरीके से लालू प्रसाद यादव का लेटेस्ट फोटो सामने आया है आज जब वह जेल से बाहर निकल रहे थे। तो एम्स में अपना इलाज करवा रहे थे लालू प्रसाद यादव, बीते काफ़ी समय से बीमार थे। इससे पहले वह दिल्ली, रांची के रिम्स में उनका इलाज चल रहा था, सजा याफ्ता थे। दिल, जिस तरीके से दुमका कोषागार मामले में उन्हें जमानत नहीं मिली थी तो इसको लेकर वह अब तक सजा काट रहे थे और ऐसे में अब लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर आ गए हैं। बीते दिनों उन्हें जमानत मिली थी, लेकिन 12 दिनों के बावजूद वह जेल से बाहर नहीं आ पाए थे क्योंकि बेल बॉन्ड जो है वह भरा नहीं जा रहा था, क्योंकि कोरोना संकट की वजह से तमाम कोर्ट को यह आदेश दे दिया गया था कि कोई भी वकील कोर्ट तक नहीं जाएगा, तो ऐसे में बेल बॉन्ड भरने में परेशानी हो रही थी। लेकिन बीते दिनों बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने इस बात को लेकर आदेश दे दिया, तमाम कोर्ट को दे दिया कि जो लोग जमानत पर हैं, जिन्हें जमानत मिल गई है और बेल बॉन्ड भरने के लिए वकील कोर्ट तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, तो उन्हें वहां तक जाने देना चाहिए, उन्हें बेल बॉन्ड भरने की छूट दे देनी चाहिए, क्योंकि जमानत मिलने के बाद किसी को रोकना सही नहीं है। और अंततः जब यह आदेश बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने दे दिया, उसके बाद वकील ने बेल बॉन्ड भर दिया है। बेलर बने थे लालू प्रसाद यादव के दो करीबी निशिकांत और एक और भी उनके बेहद करीबी साथी थे जो कि लालू प्रसाद यादव के बेलर बने थे। उसके बाद फाइनली अब लालू प्रसाद यादव को लेकर सीबीआई ने रिलीज ऑर्डर बीते दिनों जारी भी कर दिया और अब अंततः लालू प्रसाद यादव 2017 के बाद जेल से बाहर निकले हैं। तो Delhi AIIMS के बाहर लालू प्रसाद यादव निकले और अपनी बेटी Misa Bharti के घर पहुंचे हैं। लोग इस इंतजार में हैं कि लालू प्रसाद यादव पटना कब आएंगे, क्योंकि चर्चाएं कई तरह की है। तेजस्वी यादव भी वहां पर पहुंच चुके हैं, तेज प्रताप यादव भी अपने पिता से मिलने के लिए पहुंचे थे। राबड़ी देवी लगातार दिल्ली में थी। जब से लालू प्रसाद यादव की दो तीन महीने पहले जब उनकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हुई थी तो उस वक्त से ही लालू प्रसाद यादव के साथ राबड़ी देवी वहां पर मौजूद थी, देखभाल कर रही थी। लेकिन अब जब लालू प्रसाद यादव को जमानत मिल गई है और वह Misa Bharti के घर पर पहुंच गए हैं, तो चर्चाएं हैं कि बहुत जल्द अब वह पटना भी पहुंच जाएंगे। अब बढ़ रहे Headlines Bihar के साथ अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।